Subscribe कीजिए Laziz Kitchen चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए लेटेस्ट कुकिंग वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Laziz Kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं Fish curry, जिसे बनाना बहुत ही इजी है। चलिए बनाते हैं इसे मेरे स्टाइल में। सबसे पहले मैं तवे को मीडियम फ्लेम पे गर्म कर लूँगी। उसमें मैं सूखा नारियल, थोड़ा दो, दो तीन चम्मच धनिया साबुत और दो चम्मच ज़ीरा, दो चार लाल मिर्च, ये सब मुझे अच्छे से रोस्ट कर लेना है तवे पे। देखिए खोपरा मैंने इतना लिया है, एक कटोरी होगा ये। हमें इन्हें अच्छे से भून लेना है, जलाना नहीं है। ये भूनने लगा है, फ्लेम मीडियम है मेरी। अब मैं इस पर साबुत धनिया डाल रही हूँ और दो चम्मच ज़ीरा। इन सबको हमें डाल के अच्छे से भूनना है। फ्लेम ज़्यादा फुल ना कीजिएगा वरना मसाले जल सकते हैं। अब मैं इसमें लाल मिर्च डाल रही हूँ। इन सबको मैं अच्छे से भून लूँगी। इस तरह से थोड़ी थोड़ी देर पे आप चलाते रहिएगा ताकि एक जगह ये लग ना जाए। अब मैं इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं मैंने, इन्हें रफली काट लिया है और मैं इस तरह से उसे भी लाल कर लूँगी तवे पर। थोड़ा सा आधा चम्मच मैंने इसमें तेल ऐड किया है, बस आधा चम्मच छोटा। और मुझे इसे अच्छे से गोल्डन कर लेना है प्याज को। इस तरह से थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहूँगी मैं। इस तरह से हमें इसे अच्छे से गोल्डन कर लेना है, जलाना बिल्कुल नहीं है। थोड़ी देर में हो जाएंगी ये लाल। और आखिर में मैं इसमें दस बारह कड़ी पत्ते डालूँगी। कड़ी पत्ते मैं आखिर में क्यों डालूँगी? ताकि वो जल ना जाए। जलने से उनका टेस्ट कड़वा सा हो जाता है, इसीलिए बस हमें थोड़ा सा ही उसे सेक सेकने देना, रोस्ट करना है बस। ये देखिए प्याज हमारी हो रही है। ये नए स्टाइल की बना रही हूँ मैं। बहुत सारे किस्म की बनती है ग्रेवी, fish gravy, वो भी मैं आपके साथ ज़रूर Share करूँगी। और मैं सुरमा मच्छी बना रही हूँ, मच्छी हमारी सुरमा है। ये देखिए अब मैं इसमें दस बारह कड़ी पत्ते सूखे हुए हैं वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। ताज़े अवेलेबल नहीं होते हैं टाइम पर, इसीलिए मैं कड़ी पत्तों को धोकर सुखा लेती हूँ और इसे जार में भर के रख देती हूँ।
महीना भर तक ये आराम से चल जाते हैं, इनका फ्लेवर वही रहता है, खुशबू भी नहीं जाती है। जब चाहे आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये टिप्स दे रही हूँ मैं आपको। ये देखिए, मैंने अच्छे से भून के इन्हें प्लेट में निकाल लिया है। अब इन दोनों को ना मैं अच्छे से पीस के पेस्ट बना लूँगी। इसे मैं पहले ड्राई अच्छे से सूखा ही पहले पीस लूँगी, पाउडर बना लूँगी और उसके बाद जब मैं पानी ऐड करूँगी ना पीसते वक्त, तब इसमें प्याज ऐड करूँगी और फिर इसका भी पेस्ट बना लूँगी। दोनों को हमें एक सरीका ही रखना है। एक देखिए मैंने पेस्ट बना लिया है। दोनों को एक जगह ही पीस कर इस तरह से पेस्ट आपका भी बन जाएगा। अब मैं आपको फ़िश बता लेती हूँ। सुरमा मच्छी है ये हमारी। ये देखिए, अब मैं इस पर नमक लगा के इसे मैरिनेट करके रख दूँगी। नमक और नींबू से ही मैरिनेट कर रही हूँ मैं। आप चाहे तो इसमें हल्दी भी ऐड कर सकते हो, कलर अच्छा लगता है। धोकर अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा आप फ़िश को। और नींबू और नमक, आधा नींबू डाला है मैंने, यह हाफ़ के जी है हमारी फ़िश। इसे धोकर अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा और इसमें नमक और नींबू लगा के इसे मैरिनेशन के लिए रख दीजिएगा इस तरह से। अब मैं इसे साइड में रख दूँगी। अब ये देखिए, ये मेरी एक मुट्ठी इमली मैंने गर्म पानी में भिगो दी है, सूखी हुई इमली, और उसका पल्प हमें चाहिएगा, इसलिए मैं इसे शुरू में ही भिगा के रख देती हूँ ग्रेवी पकने तक। ये देखिए, तीन कप छोटे मैंने तेल लिए हैं पतीले में, और मैं इसमें दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। अदरक लहसुन को अच्छे से मैं भून लूँगी ताकि इसकी रॉ स्मेल चली जाए। फ्लेम मीडियम है हमारी, इसे मैं अच्छे से भून रही हूँ। ये देखिए, अदरक लहसुन अच्छे से भून चुका है। अब मैं इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, कम तीखी होती है, इसका कलर बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए आप मिर्ची देखकर डालिएगा, क्योंकि शुरुआत में भी हमने चार पाँच पीस लाल मिर्च के भी डाले हैं। आधा चम्मच हल्दी डाल रही हूँ मैं। अगर आप कम तीखा खाते हो तो लाल मिर्च को कम कर दीजिएगा। अब इन दोनों मसालों को ना मैं अच्छे से भून लूँगी। फ्लेम मीडियम है हमारी, लो मीडियम, इस तरह से।
हमें इन्हें जलने नहीं देना है, इस बात का आप ख्याल रखिए। अगर आपको लग रहा है कि ये जल रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी ताकि मसाले हमारे जल ना जाए। ये देखिए इस तरह से जब भी आपको लगे कि हमारे मसाले जल रहे हैं, आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिएगा तो मसाले बहुत ही अच्छे से भूनते रहते हैं और जलते भी नहीं हैं। अब ये देखिए मैंने जो पेस्ट बना लिया था ना, खोपरा और दूसरे मसालों का और प्याज डालकर जो पेस्ट मैंने बनाया था वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। पेस्ट डालने के बाद मैं इसे और थोड़ी देर भूनूंगी। भूनने का प्रोसीजर बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है, आप प्लीज़ इसे स्किप मत कीजिएगा, ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। थोड़ी थोड़ी देर पे आप इसे चम्मच से चलाते रहिएगा ताकि मसाले नीचे से जल ना जाए। देखिए अब मैं इसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। नमक हम आधा चम्मच इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हमने फ़िश पे भी नमक लगाया है, इसलिए आप चाहे तो कम ज़्यादा कर सकते हो। अब मैं इसे ढाँप के रख दूँगी थोड़ी देर के लिए और मैं इसे थोड़ी थोड़ी देर पे हिलाती जाऊँगी और चेक करती जाऊँगी कि मसाला जल तो नहीं रहा है। मीडियम फ्लेम है हमारी और भुनना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए अच्छे से भुन चुका है ये, देखिए दानेदार सब बहुत अच्छे से भुन चुका है। और अगर आपको लग रहा है कि मसाला जल रहा है तो आप थोड़ा सा पानी डालिएगा। देखिए ना, आपने थोड़ा सा पानी डालिएगा, ज़्यादा नहीं। ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप इसे भूनिएगा। 10 से 15 मिनट में अच्छे से भुन जाता है ये। ये देखिए मसाला बन के भून के बिल्कुल रेडी है, कितना अच्छा से भुन चुका है ये। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ और इसकी ग्रेवी बना लूँगी मैं। ये देखिए मैं ग्रेवी बना रही हूँ। अब मैं इसमें इमली का पल्प जो मैंने निकाला था ना शुरू में आधा कटोरी, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इमली का खट्टापन इसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आप इसे स्किप नहीं कर सकते हो। ये देखिए इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी आप आपके हिसाब से रख सकते हो, ज़्यादा पतली और ना ज़्यादा थिक, बस मीडियम रखनी है हमें, क्योंकि औटने के बाद, दम होने के बाद ये थोड़ा सा थिक हो ही जाता है, इसीलिए ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बस बिल्कुल परफेक्ट है। ये ऐसी ही रखनी है हमें।
देखिए, मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ इसमें पानी। मुझे लगा थोड़ा सा ठीक हो रहा है ये। आप भी ऐसे ही कर सकते हो। अगर आपको लगा कि ये ठीक हो रहा है, थोड़ा सा आप इसमें ऐड कर सकते हो। अब मैं इसे दो से तीन बॉईल आने दूँगी ताकि इमली का खट्टापन अच्छे से पक जाए और इसकी रॉ स्मेल चली जाए। ये देखिए कितने अच्छे से हमारा सालन बनकर बिल्कुल रेडी है। बहुत अच्छे से औट चुका है ये, तीन बॉईल आ चुके हैं इसमें। ये देखिए बिल्कुल रेडी है ये। अब मैं इस स्टेज पे इसमें फ़िश ऐड करूँगी। फ़िश ऐड करने के बाद बस पाँच मिनट मुझे इसे बॉईल होने देना है और बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसे दम पे रख देंगे। और बस फ़िश बनकर बिल्कुल रेडी है फ़िश की ग्रेवी। ये देखिए मैं इसमें डाल रही हूँ मच्छी, वही जो हमने मैरिनेशन करके रखी थी ना, वही। ये देखिए अब बस मुझे ये डालने के बाद इसे पाँच मिनट ही पकाना है मीडियम फ्लेम पे, और फिर मैं इसे लो फ्लेम पे रख दूँगी दम पे पाँच मिनट के लिए। कुल मिला के हो गए दस मिनट। ये देखिए Fish curry बनकर बिल्कुल रेडी है। इस पर कितनी अच्छी सी तरी भी आ चुकी है और ये दिखने में जितनी अच्छी लग रही है, ये खाने में उतनी ही टेस्टी होगी। आप इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। अब मैं इसे डिश आउट करूँगी। देखिए कितने अच्छे से बन चुकी है ये। आपकी भी बिल्कुल ऐसे ही बनेगी। आप अगर यही स्टेप फॉलो करेंगे तो। मैं इसे डिश आउट कर रही हूँ। अब मैं आपको बताती हूँ इसे डिश आउट करके। ये देखिए, अब मैं इसे, ये देखिए जी कितनी मज़ेदार सी हमारी फ़िश करी बनकर बिल्कुल रेडी है। आप भी इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और प्लीज़ इसे Like कीजिए। Thanks for watching video.